दोस्तों, Redmi कुछ कुछ चीज़ ऐसा करता है जो दूसरा कंपनी कुछ सोच भी नहीं पाता है, ऐसा कुछ काम कर जाता है। Redmi Note seven Pro के ड्यूरेबिलिटी टेस्ट दिखाने के लिए बहुत कुछ किया था, देखा था। कभी कहीं से भी पैरों से लात मार के फेंक रहा था, उसके ऊपर कुछ तोड़ रहा था। अभी एक चीज़ किया, उसको एक फ़ोन को टोटल बैलून से लेकर ऊपर भेज दिया, मतलब उसको कुछ तीन हज़ार मीटर ऊपर भेज दिया, उधर से फ़ोटो लिया और अमेजिंग फ़ोटो आया अड़तालीस मेगापिक्सल कैमरा में, यानी कि Redmi Note seven Pro में। उसके बाद बैलून जो था वो तो फूट गया, फूटने के बाद जब नीचे आया तब भी फ़ोन सही सलामत था, यानी कि बरकरार था। तो इसमें वो एक ही चीज़ दिखाया, उसका फ़ोन के कैमरा कितना अच्छा है, उसका फ़ोन कितना ड्यूरेबल है। यानी कि जितना भी कंपनी कुछ भी एडवर्टाइजमेंट करता है, सबके सबको मात देकर Redmi ऐसा कुछ कर जाता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रसेनजीत, आप देख रहे हो टेक्नोलॉजी हिंदी। तो चलिए जान लेते हैं आज के Tech news में और क्या क्या है। दोस्तों, दूसरी खबर है क्वालकॉम की तरफ से। क्वालकॉम तो उसके दूसरा एक फ्लैगशिप प्रोसेसर लाने वाला है इसी साल के एंड में, वो है Qualcomm eight sixty five. Eight fifty five हमने देखा है जिसके साथ फाइव जी भी आता था, फाइव जी मॉडम के साथ, मगर जो एट सिक्सटी फाइव जो आने वाला है उसमें इनबिल्ट फाइव जी मॉडम रहेगा। यानी कि पहले जो देखा था एट फिफ्टी फाइव में क्या था, एट फिफ्टी फाइव में फाइव जी तो सपोर्ट करता था, मगर उसके साथ चाहिए था मॉडम एक्स फिफ्टी एक्स फिफ्टी में, यानी कि एट सिक्सटी फाइव वेरिएंट में उसके अंदर ही रहेगा, मतलब उसके लिए अलग से इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। इससे फ़ायदा क्या होगा, जो फ़ोन में ये प्रोसेसर इस्तेमाल होगा उसमें अलग से मॉडम लगाने की ज़रूरत नहीं है, उसी प्रोसेसर में इनबिल्ट होगा। तो मोबाइल के प्रोसेसर के बाद जो जगह में मॉडम लगाना था वो जाएगा, थोड़ा स्पेस में ज़्यादा मिलेगा, तो उसमें दूसरा कोई चीज़ भी कंपनी डाल सकता है। ये एक चीज़ आएगा और ये प्रोसेसर आएगा इस साल के एंड में, जब आएगा तब देखेंगे इसमें और क्या क्या फीचर्स आने वाला है। दोस्तों, Redmi के फ्लैगशिप आने वाला है, आप लोगों को सबको ही मालूम है। तो Redmi के फ्लैगशिप में दो चीज़ निकल के आया है। एक है उसके जो three point five M M jack, जो फ्लैगशिप फ़ोन में ज़्यादातर कंपनी नहीं देता है, तो Redmi में finally three point five M M jack दिखाई देगा। यानी कि जो लोग हेडफोन में गाना सुनते हो तो उसके लिए एक चीज़ अच्छा है। दूसरा है इसको कैमरा को लेकर, इसमें एक तेरह मेगापिक्सल का कैमरा आएगा जो अल्ट्रा वाइड एंगल के लिए, जैसे ये वाइड एंगल जो कैमरा हम लोग ज़्यादातर देखते हैं सैमसंग में, बहुत ही अच्छा क्वालिटी के रहता है। तो ये जो आएगा Redmi में जो आएगा ये भी बहुत अच्छा होने वाला है। तेरह तेरह मेगापिक्सल के अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा जो होगा तो बहुत ही अच्छा फोटो इसमें आएगा। ये दो चीज़ रियलमी रेडमी के तरफ से आ गया है। और एक चीज़ है, रेडमी का जो फ्लैगशिप आने वाला है वो सुनाई दे रहा था कि रेडमी का ये फ्लैगशिप का नाम होगा Redmi x. तो फाइनली रेडमी के तरफ से बोला गया है इसका नाम Redmi x नहीं होगा, इसका नाम चेंज होगा, मतलब इसके नाम आएगा कुछ Redmi Note X, ऐसा कुछ आएगा। तो देखा जाए और कुछ दिन वेट करेंगे, वेट करने के बाद जब फ़ोन आएगा तब देखेंगे ये फ़ोन का नाम चाइना में क्या आएगा और जो इंडिया में आएगा उसके नाम कौन से आएगा, उसके नाम क्या आएगा। मतलब चाइना में जो नाम आता है वो नाम नहीं आता है, दूसरा एक नाम आता है। अभी इंडिया में जब आएगा तब देखेंगे उसका नाम। दोस्तों ये खबर है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग एक नया टेक्नोलॉजी लाने वाला है, वो है in display camera. Already Samsung के ऑफिशियल पेज से ही पाया गया है ये न्यूज़। तो सैमसंग क्या कर रहा है कि जो उसका टेक्नोलॉजी बहुत ही आगे लेके जा रहा है। अभी क्या हो रहा था, कुछ दिन पहले देखा था सैमसंग ने लाया था पंच होल कैमरा, अभी वो इन डिस्प्ले कैमरा के ऊपर काम कर रहे हैं। मतलब ये कैमरा क्या होगा, आपके डिस्प्ले के ऊपर कुछ भी कैमरा दिखाई नहीं देगा, जब आप पिक्चर लोगे तभी वो कैमरा आएगा, मतलब सेल्फी पिक्चर लोगे तभी आएगा। अगर कैमरा बंद कर दिया तो टोटली डिस्प्ले हो जाएगा, उसमें कुछ भी कैमरा आपको दिखाई नहीं देगा। तो उसमें क्या है, डिस्प्ले का कुछ खराब भी नहीं दिखेगा, कुछ कैमरा भी नहीं दिखेगा, total full full body display है और बाकी जो है इन डिस्प्ले कैमरा रहेगा। जैसे आप लोग देखा है in display fingerprints same quality का कैमरा रहेगा। तो फाइनली देखते हैं सैमसंग कितने दिन में ये टेक्नोलॉजी लेके आता है और कौन से फ़ोन में ये टेक्नोलॉजी आता है। वन प्लस के से दोस्तों ये न्यूज़ है वन प्लस से। वन प्लस के सी ई ओ पीट लाउ उसने एक ट्वीट किया, उसमें बोला है कि उसके फ़ोन में जो मेमोरी स्पीड मेमोरी आएगा वो आएगा U F S three point zero, यानी कि इसका speed read and write speed बहुत ही ज़्यादा होगा। क्योंकि जब भी कोई उसलिए जितने भी बार उसने ट्वीट किया कि जो Oneplus 7 pro आ रहा है वो बहुत फास्ट होगा, बहुत फास्ट होगा, एक्चुअली इसको लेके ही बोल रहा था। और एक चीज़ आ रहा है H D H D R plus H D R ten आ रहा है इस फोन में, यानी कि पिक्चर क्वालिटी बहुत ही अच्छा होगा, मतलब ब्राइटनेस जो है इस फोन में बहुत ही ज़्यादा देखने देखने को मिलेगा। और भी एक चीज़ निकल के आया है, तो ईशान अग्रवाल ने एक ट्वीट किया है, उसमें इसके जो डिस्प्ले है Oneplus 7 pro के जो डिस्प्ले है उस वो भी सामने आ गया है। उसके जो डिस्प्ले है वो six point six seven inch के क्यू एच डी डिस्प्ले होगा, यानी कि डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ही अच्छा होगा, ये भी निकल के आ गया है। दोस्तों आप कुछ दिनों से सुन रहे थे पिक्सल के कुछ फ़ोन आएगा, जो पिक्सल थ्री एक्सएल जो आने वाला है उसका प्राइस आ गया है, एक स्क्रीनशॉट है उसमें जो देख रहे हैं दिखाई दे रहा है जो उसका जो प्राइस होने वाला है वो कुछ फोर्टी फाइव थाउजेंड हो रहा है। यानी कि बहुत सोच रहा था ये मिड रेंज में आएगा कुछ कम आएगा, तो फाइनली ये कुछ रेंज कम नहीं आया, मगर पिक्सल एक्चुअली एक्सपेंसिव होते हैं, तो उसके लिए इसका जो कीमत आया कुछ फोर्टी फाइव थाउजेंड आया। मेरा जो बंगाली चैनल है उसमें भी Tech news आता है, तो उसमें जो मैंने देखा था तब बोला था कि कुछ थर्टी एट से लेकर फोर्टी थाउजेंड तक आएगा, मगर इसका कुछ ज़्यादा ही आ रहा है। और उसके नीचे जो वेरिएंट है उसका कुछ आएगा ज़्यादा से ज़्यादा पैंतीस से लेकर अड़तीस हज़ार तक, क्योंकि उसके नीचे नहीं आएगा। तो बहुत लोग थे जो पिक्सल के सीरीज लेने वाले थे, अभी वो लोग सोचेगा क्योंकि उसमें अगर फोर्टी फाइव थाउजेंड में पिक्सल थ्री एक्सएल लेने वाला कोई है तो उसके अंदर बहुत से अच्छा अच्छा फ़ोन आएगा, तो वो क्या लेगा उसको ही मालूम है। दोस्तों ये न्यूज़ है गेमर के लिए। Black shark टू बहुत ही जल्दी आने वाला है इंडिया में, क्योंकि O B I S में लिस्ट हो गया है। जो भी फ़ोन आता है इंडिया में तो पहले उसको O B I S के जो साइड में उसमें लिस्ट होना पड़ता है, उसके बाद ही वो फ़ोन लॉन्च होता है। जबकि इस ये फ़ोन भी लिस्ट जब हो गए तो बहुत ही जल्दी हम देख सकते हैं कि Black shark टू आएगा इंडिया में। जो भी गेमर्स है, जो गेम खेलना मोबाइल में पसंद करते हैं, उसके लिए ये फ़ोन बहुत ही अच्छा होने वाला है। अभी देखते हैं इस महीने में आता है क्या दूसरे महीने में आता है, वही देखना है हमको। दोस्तों सैमसंग के जो गैलेक्सी सीरीज का, गैलेक्सी नोट सीरीज का फ़ोन सेकेंड हाफ में ही तो आता है, तो वो फ़ोन बहुत ही जल्दी आने वाला है। उसमें एक खबर निकल के आया है, वो है चार्जिंग को लेकर। इसका जो चार्जिंग होगा पच्चीस वाट से भी ज़्यादा चार्जिंग में आएगा। मतलब इसका पच्चीस वाट के अगर ज़्यादा होगा तो उसका कुछ चार्जिंग होने के टाइम लगेगा ज़्यादा से ज़्यादा पैंतालीस मिनट्स। पैंतालीस मिनट्स में टोटल चार्जिंग हो जाएगा। यानी कि ये जो फ़ोन आने वाला है उसमें जो चार्जिंग स्पीड होगा वो सुपर फास्ट होगा। तो बहुत ही जल्दी या कुछ दो तीन महीने या चार महीने के अंदर ही ये फ़ोन लॉन्च होगा। तो लॉन्च होने के बाद देखेंगे ये फ़ोन एक्चुअली कितना फास्ट होता है। एक्चुअली नोट सीरीज में कुछ कुछ प्रॉब्लम भी हो, वो है बैटरी को लेकर, तो इतना सुपर फास्ट में उसका बैटरी ना वास्ट हो जाए, यही देखना है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को भी बजा के रखो नए नए वीडियो के सबसे आगे अपडेट मिलने के लिए। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।